तो अनशन के जवाब में अनशन, और ये दो चेहरे जो हैं वो कहीं ना कहीं उसकी नुमाइंदगी कर रहे हैं, क्योंकि Kapil Mishra तो चार दिन से अनशन कर ही रहे हैं। अब उनके जवाब में केजरीवाल समर्थक और आम आदमी पार्टी विधायक Sanjeev Jha जो हैं वो भी अनशन के लिए तैयार हो गए हैं। आज वो राष्ट्र Raj Ghat गए, वहां पर बापू को श्रद्धांजलि देने के बाद अब वो भी जो हैं अनशन शुरू कर रहे हैं। Sanjeev Jha से थोड़ी देर पहले ही यहां दिखाई दिए थे, यानी कि बापू की समाधि Raj Ghat में दिखाई दिए थे। तो अब से बस कुछ ही देर पहले यहां पर Sanjeev Jha मौजूद थे, यानी कि जिस तरह से Kapil Mishra ने अपने अनशन का आगाज किया था, कुछ इसी तरह से Sanjeev Jha भी अपने अनशन का आगाज कर रहे हैं। मेरा अनशन तुम्हारा अनशन, जी अनशन की अब मानो जंग शुरू हो गई है। तो Kapil Mishra ये धमकी पहले ही दे चुके हैं कि कल वो एक बहुत बड़ा खुलासा करने वाले हैं। अब ऐसे में Sanjeev Jha जो है केजरीवाल के समर्थन में या Kapil Mishra के खिलाफ, उन्होंने भी एक अनशन शुरू कर दिया है। तो Kapil Mishra अपने समर्थकों के साथ और दूसरी तरफ Sanjeev Jha को आप देख रहे हैं Raj Ghat में आज। अब सबकी निगाह इस बात पर है कि दरअसल जो कल खुलासा करने वाले हैं Kapil Mishra, उसमें क्या कुछ कहने वाले हैं वो, क्योंकि वो कह चुके हैं कि मैंने अन्ना से सीखा था कि अगर कोई कुछ कर ना रहा हो तो उसकी नाक बंद कर दो, मुंह खुद ब खुद खुल जाएगा।
देखिए, हमने आज इस समाधि पे आकर बापू से आशीर्वाद हमने लिया है। यहीं से Kapil Mishra ने झूठ की शुरुआत करी थी। आज हम सत्य की लड़ाई लड़ने जा रहे हैं, इसलिए बापू का आशीर्वाद लेने आए थे आज हम। मेरा ये कहना है कि सात तारीख को जो उसने एक झूठा आरोप अरविंद केजरीवाल जी पे लगाया था, उन्होंने कहा था कि सत्येंद्र जैन जी दो करोड़ रुपए अरविंद केजरीवाल को दिया। मेरा ये कहना है कि वो पांच तारीख को शुक्रवार के दिन किस समय गए, किस गाड़ी से गए, जैन साहब से पहले गए या बाद में गए या साथ गए, ये बता दें। मेरे पास पूरे दिन का फुटेज है, हम रिलीज करेंगे। लेकिन अगर वो झूठ बोल रहे हैं तो उनको कार्यकर्ता और देश और पार्टी से माफी मांगनी पड़ेगी। ज़्यादा माफी नहीं, अनशन जारी रखेंगे।
ये है ABP NEWS, आपको रखे आगे।